हेलो फ्रेंड्स आइम प्रोफेसर जीतेश ये वीडियो में हम डिसकस करेंगे जो तुवल का SP का पेपर कैसे होगा अगर आपको ये पता चल जाए कि आपके कोशन कितने मार्क्स के लिए आने वाले हैं कौन से कोशन में कितने मार्क्स मिल सकते हैं तो 50% student भई पर पास हो सकत यह हो जाते हैं अगर उनको पहले से पता चलेगे कि का कोशन पेपर कैसे होगा कौन से कोशन आने वाले इसका तो अल्रेडी मेरा वीडियो बन गया है तो प्लीज उस विडियो को जरूर देखना साथ साथ में आपको जो बताते जाओगा उस विडिक की लिंक में आपको इ तो वीडियो को पूरा देखो और systematically आप पेपर लिखो पेपर पैटन भी बताऊगा और आपको कैसे आंसर लिखना है वो भी बताऊगा पहरा कोशन होगा SP का 20 marks का objective 55 marks के A, B, C, D करके होगे ओके next question number 2 होगा आपका explain the term for example shares तो आपको 2 points लिखना होगा shares का 6 होगी question आपको कोई भी 4 लिखना है transfer of share क्या होता है अगर आपने distinguish याद किये है तो वो add कर दो आप लो financial market के बारे में बोल देगा तो 2 points लिखो अगर आप distinguish याद करते हो ना काफी आपके help होगी इसके लिए कौन से important distinguish है इसका एक already वीडियो बाना प्रिस उस वीडियो को देखो और अपने सारे doubts इसके लिए करो छे question आएगे कोई भी 4 लिखना है एक question होगा दो माक्स का question number 3 के स्चड़ी total तुम्हारे बुक में 33 है जिसमें से आपको 3 आने वाली है लिखना है दो है case study link में आपको description में दे दुगा 33 में से मैं आपको most 10 to 12 बताया हूं वो अगर आप करते हो तो आपको अराम से उसमें 3 में से दो आप कर लोगे और case study बहुत simple है ढूनना है और लिखना है लेकिन उसकी भी technique होती है इसके एक बात पढ़के जाओ के benefit आपको छे marks लेने से कोई नहीं रोखेगा important issues 4 आने वाले board exam में कितने 4 लिखना है 3 हर साल भी सेम था लेकिन इस बार marks कम कर दिया गया है चार में से तीन लिखना है पहले 5 में से तीन लिखना लिखना था out of 5 up to right 3 अब 4 में से 3 लेकिन 12 marks marks भी कम कर दिया है option भी कम दे दिया लेकिन point भी तुम 4 लिखना है जब 4 marks के लिए बोल रहा है तो 4 point लिखना है next question number 5 यह होगा आपका short note क्या होगा short note equity shares का features आ सकता है then depositor के conditions आ सकती है इसका भी एक already मेरा वीडियो बना है प्लीज उस लिटे को देखो question number six justify यह होगे आपके छे चार question जिसमें से आपको दो सर justify क्या रहता है जो आपने short note सब याद के है वही लिखोगी तो भी आपको आराम से 8 में से 6 marks मिल जाएगी ठीक है next later का भी मेरा separate video आया है प आर्ज बोल सकते कल ये टान पर तो आपका paper होगा राइट तो पंद्रा लेटर में से 3 लेटर आने ले लिखना है दो क्या वो जाना चाहते हो दो लेटर कौन से होगी तो इस लिटो को देखो most important later मैंने बताया हूँ 100% बोलता उसमें से आएगा एक लेटर होगा 5 marks 100% आपको 10 में से कोई भी teacher 5 marks लेने से नहीं रुकी तकि इसमें मैंने आपको format भी बताया हूँ और on the spot आपको याद होगा ये मेरी guarantee next answer in brief 8 marks का होगा 100% आपको second chapter में सेख होगा फिर second chapter में से कौन सा होगा already video बना है तकि इसी वीडियो में अगर मैं square करूआ तो वीडियो की length बढ़ जाएगी तो 6 question में से कौन सा question आएगा वो यहां लिख पाओगे plus आपको यहां पर भी बहुत मिलेगा तो वो 6 question जड़ा भी miss मत करना वो 6 question का एक separate video बना है please please request करता हूँ वीडियो को देखना हो और 100% आप SP में आराम से out of 50 marks लेके आ सकते हो यह paper pattern है सेम अगर हम लोग देखे सार कितना कितना टाइम देना है यह जो 20 marks है इसको आप लोग देदो 30 minutes यह तो 20 minutes देदो तो भी चलेगा objective listening ले कितना लगता है short note है इसको देदो आप 20 minutes okay तो 28 marks आपका हो जाएगा 40 मतलब अगर आप 50 minutes भी दोगे न तो भी कोई गम नहीं है अराम से आपका paper complete होगा 20-25 minutes देदो then explain the term कितना time देदो आप लोग इसको देदो 6 marks का है 8 marks का है यह तो इसमें cover हो गया तो डिस्ट्रिश के लिए देदो आप 30 minutes ताकि तीन लिखना है न जितने भी कोईशन अगर आप सबको 30-30 minutes तो भी आपका paper आराम से होगा लाज कोशन अबर 8 है 30-31 hours हो गया 30-32 hours हो गया 30-33 hours अच्छा 30-30 minutes मत दो तो भी हो रहा देखो लेकि नहीं later है तो 30 minutes आपके लिए थोड़ासा problem होगा तो यहां पर आप adjust करो 20 minutes 30 minutes 20 minutes 30 minutes ऐसा adjust करो यहां पर आपको एक ही answer लिखना है और later कर तो समझो आपको 10 minutes से जादा नहीं लगेगा अगर आप वीडियो को देख लोगी तो यह होगा आपका time management so मैं request करता हूँ आप सभी से जो भी मेरा वीडियो देख रहा है 12 में पढ़ रहे हो कल आपका exam है प्लीज प्लीज अपने फ्रेंड के सब में share करो उनको बताओ पेपर पैटन ऐसा आना है यही कोशन करके जाए एक्जाम में आराम से पास हो जागा जिसने अभी तो कुछ भी नहीं पढ़ा है प्लीज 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 जो बताए वो उस वीडियो को पूरा दिखना पंदाव 20 मिट लगे है लेकिन वो पंदाव 20 मिट से आपको अराम से अच्छे खासे 50-70 मार्ग मिल सकते हैं बोड़ एक्जाम में ओके फ्रेंड्स वीडियो अच्छे लगी तो लाइक जरूर करना और जितना हो सके अपने फ्रेंड के साथ में शेर करो और चैनल पर पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अपकमिंग जो भी एक्जाम सोगे उसका भी आपको नोटिफिकेशन मिलत जाएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट रोड़े में ठेंकी सो मच पॉर्चिंग में वीडियो बाइबाए